नमस्कार दोस्तों वापस से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पूजा अपाथ है और नवन में आज मैं मॉर्निंग में अपना कबर ठीक कर रहे थी तो अचानक से इस ड्रेस पे मेरी नजर दे वाइट क्लर मुझे बहुत बाउट अच्छा लगते है मुझे लगता आप मेंसे भी बहुत सारे लोगों का वाट क्लर पेप्रेट होगा is it or not? वैल, वाइट कलर के पीछ बहुत सारी psychology है वाइट कलर अगर हमारी skin का हो जाए तो लोगों से कितने सारे compliments सुनने को मिलते हैं हम beautiful हो जाते हैं, सुन्दर हो जाते हैं, handsome हो जाते हैं वाइट कलर के कार भी लोग लेना पसंद करते हैं वाइड रंग का दूद नहीं खाना भी पसंद करते हैं लेकिन रात की सुनहेरी नीद के बाग यदि मॉर्निंग में आप मिरर के आगे अपने बालों को काले घने बालों को सहलाने जो और अचानक से आपकी नजर आपके पहले सफेद बाल पड़ पड़ जाए तो क्या एमोशन आते हैं याद आ रही है कुछ मेमोरीज में आपका पहला सफेद बाल येस तो आज मैं आपके साथ इसी टॉपिक पे पोयम जो मैंने लिखी है वो शेयर कर रही हूँ पहला सफेद बाल जब हमारे पहला सफेद बाल आता है उन्रों के हर पड़ाव के लोगों के साथ हो सकता है तो क्या एमोशन होते हैं हमें कैसी फीलिंग आती है हम क्या क्या करते हैं क्या सोचते हैं उसे ही पोयम के द्वारा मैंने प्रिजन करने की कोशिश की है आपको पोयम कैसी भी लगे प्लीस कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा मुझे बहुत अच्छा लगेगा और यदि आपके साथ भी कुछ ऐसी घटना होई हो जो मैंने शेयर ना कियो तो उसे भी कमेंट बॉक्स में लिखेगा ताकि मैं आप लोगों की हम सब की साइकलोजी भी समझ सकूँ तो चलिए शेयर करती हूँ कवीता पहला सफेद बाल तो बहुत परमाईएगा पहला सफेद बाल अपनी खिडकी से चुपके से जब पडोसी आपकी सारी बाते जान जाता है भाईया वैसा ही एहसास अपना पहला सफेद बाल देख कर आता है उस इकलोटे सफेद बाल के चकर में पहले तो पूरे सर का इंस्पेक्शन हो जाता है अभी तो एक ही आया है यह जान कर थोड़ा सा डरा हुआ दिल समभल तो जरूर जाता है तो देखें दोस्तों, नेक्स्ट पेराग्राफ में मैंने डिफरेंट डिफरेंट अभियान बताया है कि जब सफेद बाल इंसान देख लेता है, तो वो क्या-क्या इनिशेटिव लेता है, क्या-क्या कोशिश करता है अपनी एंड से तो उसे ध्यान से सुनिएगा, गौर फर्माइएगा, कुछ तो, फर्स्ट केटेगरी है, कुछ तो उसे तोड़ कर भांडा फोड होने के राज से अपने को बचाते हैं मतलब तोड़ी देते हैं उसको, उसका अस्तित्व मिटा देते हैं, बताते ही निए, किसी को राजी रहने देते हैं सेकंड केटेगरी है, कुछ तो, बैक्राउंड में आती है बाज मुझे याद है, जब मेरा फर्स्ट सफेद बाल आया था, तो मैं एक्तम से डर सी गई थी, और मैंने जोर से बोल दिया, अपनी मम्मी को बता है मिरे, यह सुनकर ही डर के मारे उस पहले सफेद बाल को तोड़ते तोड़ते रह जाता है, मतलब हम तोड़ते ही डर के मारे कि और हमारे बाल सफेद हो जाएंगे नेक्स कैटेग्री देखे जो इंस्पेक्टिंग वाले नेचर पे होते हैं बहुत ही जासूसी की कहा कहा सफेद बाल है क्या है सारे इन्विस्टिगेशन नेचर वाले वो लोग क्या करते हैं और कुछ तो अपनी धूम वाली आँखे गर मिरत की आदे कि लौती सफेद बाल की लंबाई का एक्स्टेंशन तक नाप जाते हैं और नेक्स्ट कैटेग्री है बिल्कुल बिंदास बी कूल वाले जिनको कोई फर्क नहीं पड़ता अब कुछ तो बी कूल एकी तो सफेद बाल है क्या फर्क पड़ता है यह कहकर अपने आपको रिलाक्स तक कर जाते हैं भाईया कुछ तो ऐसे सेंसिटिव भी होते हैं जो इसका दुखड़ा अपने दोस्तों तक को शेयर कर जाते हैं हमारे ग्रूप में बूड़ी काकी वाली खिली सुनकर कई दिनों तक अपने रातों की नीद चुराते हैं अब मैं आपको इसलिए बता रही हूँ मैं बता रही हूँ आपको इस इकलौते सफेद बाल को इतना कमजोर मत समझेगा दादी मा के नुसके से लेकर मोटिवेशन पाने तक के लिए मजबूर कर जाता है अब मैं नेक्स्ट जो पेरा गरफ में बता लिए कि अलग अलग बढ़ा हूँ कि लोग चाहे बच्चा हूँ चाहे जवान हूँ भूड़ा हूँ उनकी क्या एमोशन्स आती है जब उनका पहला सफेद बाल आता है क्योंकि आज की जनरेशन में हर उम्र की लोगों में बहुत ही जल्दी वाइट बाल हो जाते हैं सफेद बाल आ जाते हैं ऐसा नहीं है कि 35 प्लस में ही ऐसा हूँ रहा है टेंशन के साथ जब अगला सफेद बाल आये इसकी information देने की हिदायत तक दे जाती है बच्चा बेचारा मुझे ऐसा लगता है बच्चा बेचारा इतनी टेंशन तो नहीं पालता है लेकिन स्कूल में बुढ़ा वाला कमेंट सुन तू मोगसा बुढ़ा बोलने के लिए मजबूर जरूर कर जाता है देखिए डैश वाला वर्ड़ आप समझ गयोंगे मैं टीचिंग प्रोफिश्मन हूं में हूं तो शाइद यब शब्द नहीं बोल सकती नेक्स्ट केटेग्री जो मैंने शियर की है वो है जवानी की जवानों के सर में जब बाल आता है सफेद पहला तो वो कैसे एमोशन्स होते हैं जवानी में तो पहला सफेद बाल सच बताऊं बुढ़ापे की खौफ को जगाता है भगवान अभी तो शादी भी नहीं हुई बच्चे भी नहीं अभी से मैं बोड़ी हो गई ना जाने कैसे कैसे डरावने एहसासों को जगाता है इन शॉट इन शॉट मैं आपको बता रही हूँ जवान तो पूरी कोशिश कर जाता है पहले सफेद बाल को छुपाने में पुताने में या फिर उसका अस्तितुली बटाने में और सफेद बालों की यात्रा आगे ना पड़े इसके लिए योगा के आसन से लेकर अब तो काफी बाल सफेद हो गए वो लोग सोचते हैं अब तो काफी बाल सफेद हो गए एक से दुगुनों में बदल गए गार्मियर हो या फिर हीना हरबल महंदी बलैक रोज या फिक ताली महंदी ब्यूटी पालर या फिर सेल्फ मेड बालों की पुताई दो आगें एक बार वही जाती है बस लोगों को ये ये इमोशन सुनिएगा ये जर्णल इमोशन होता है इस उम्र के लोगों का जिनके बा पता चले कि कितना पूला हूँ बस लोगों को इतना ना पता चले कितना बंडा हूँ इस हिसाब को ध्यान में रखते हुए दो महिने की जगर कई बार बालों की पुताई हर महिने भी हो जाती है अब वो लोग सोचते हैं भाई स्किन और बोडी के सुन्दर्दा के साथ बाल भी तो मैच करने चाहिए और फिर अभी तो बच्चे सिर्फ पांस-दस साल के ही है उनकी शादी तक बाल काले ही रहने चाहिए और अभी तो बच्चे सिर्फ 5-10 साल के ही हैं उनकी शादी तक बाल काले ही रहने चाहिए तो देखो कुल मिलाकर यह है एक सफेद बाल की लंबी चौड़ी कहानी तो दोस्तों यह कुल मिलाकर मैंने emotions share करने की कोशिश किया जो मैंने observe कि कुल मिलाकर यह एक लंबी एक सफेद पहले सफेद बाल की कहानी है लंबी चौड़ी कहानी है जो हम देखते हैं तो तो दो मॉरल अब दिस पोयम इस या तो बना लो एटिटूड या तो बना लो एटिटूड मोदी जी जैसा अपने को तो प्यारे है सफेद बालो की चमक अपने को तो प्यारी है सफेदी की चमकार या फिर रंगते रहें सफेद बालो को अभी तो मैं जवान हूँ समझ कर बार बार या तो फिर रंगते रहो सफेद बालो को अभी तो मैं जवान हूँ समझ कर बार बार समझ कर बारबाद तो दोस्तों यदि आपको पोयम कहीं ना कहीं आपको टच की हूँ या कहीं ना कहीं आपका भी इस तरह का observation या इस तरह के भाव होए हो तो कमेंट जरू करिएगा नेक्स वीडियो में जल्दी मिलती हो एक बहुत एचे टॉपिक के साथ आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धर्नेवाद